तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे MP board Class10th और 12th result 2024 के बारे में कि आपका रिज़ल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा। नेक्स्ट हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आपकी कॉपी चेकिंग की प्रोसेस है वो कितनी कंप्लीट हो चुकी है। तो एंड में मैं आपको बताऊंगा कि बोर्ड की ओर से क्या आपके लिए खुशखबरी निकल कर आई है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम कॉपियों के मूल्यांकन की बात करें तो MP board की ओर से कॉपियों का मूल्यांकन के लिए 5 अप्रैल तक का समय दिया गया था और कॉपियों के मूल्यांकन के बाद रिजल्ट तैयार करने में 10 से 15 दिन का समय लगेगा। यानी आपका जो कॉपियों का मूल्यांकन प्रोसेस है वो 5 अप्रैल को कंप्लीट हो चुका है और कॉपियों का मूल्यांकन प्रोसेस के बाद आपको 10 से 12 दिन का समय जो बोर्ड की ओर से लगता है रिजल्ट को जारी करने में। यानी आपका जो रिजल्ट है वो 20 अप्रैल से पहले पहले यानी 20 अप्रैल तक आपका रिजल्ट है वो बोर्ड की ओर से जारी कर दिया जाएगा। तो नेक्स्ट हम खुशखबरी की बात करें तो गलत प्रश्नों के लिए स्वतः मिलेंगे 2 अंक। यानी किसी भी सब्जेक्ट के पेपर में गलतियां पाई जाती है तो बोर्ड की ओर से कहा गया कि आपको उसके लिए बोनस के रूप में 2 अंक प्रदान किए जाएंगे। यानी किसी पेपर में 1 से 2 क्वेश्चन आपके यदि बोर्ड की ओर से गलत मिलते हैं तो पेपर में आपको उसके लिए 2 अंक का जो प्रत्येक क्वेश्चन के लिए बोनस के रूप में दिया जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर टाइप करना। Thanks for watching this video.